देखिए दोस्तों, प्रत्येक किसान के अर्थात हर किसान के खेत पर जाने का सरकारी रास्ता नहीं हो सकता है। किसी न किसी अन्य किसान के खेत से या उसकी निजी ज़मीन से होकर ही किसी न किसी किसान को गुजरना पड़ता है और अपनी खेती बाड़ी करनी पड़ती है। अपनी ट्रैक्टर, बेल, सामान या जो भी कृषि उपकरण है वो लाने ले जाने पड़ सकते हैं। ऐसी स्थिति में अगर किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा किसी किसान का रास्ता, चाहे वह किसी भी भूमि में निकला हो, चाहे वह सरकारी भूमि में निकला हो या किसी की निजी भूमि में निकला हो, उस रास्ते को अगर किसी व्यक्ति के द्वारा अवरुद्ध कर दिया जाता है तो ऐसी स्थिति में किसान को अपनी ज़मीन पर खेती करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। अब किसान क्या कानूनी कार्रवाई कर सकता है कि उसे उसके खेत का रास्ता जो है जल्दी से जल्दी मिल सके। तो देखिए, इसके लिए कानून में प्रावधान दिए गए हैं और उन्हीं प्रावधानों के बारे में आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से किसान जो है अपने खेत का रास्ता तत्काल खुलवा सकता है। तो आगे बढ़ने से पहले मेरा आपसे निवेदन है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल और आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, किसान जो है अगर उसके खेत का रास्ता किसी भी व्यक्ति के द्वारा रोक दिया जाता है तो किसान के लिए इससे बड़ी समस्या और कुछ नहीं हो सकती, क्योंकि देखिए किसान के पास में एक ही सहारा रहता है, उसकी खेती, और अगर उसके खेत का रास्ता किसी व्यक्ति ने बंद कर दिया है तो ऐसी स्थिति में वह अपनी खेती नहीं कर पाएगा और अपने परिवार का भरण पोषण अर्थात पालन पोषण नहीं कर पाएगा। तो ऐसी स्थिति में कानून में प्रावधान दिए गए हैं। मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 131 में प्रावधान दिए गए हैं कि अगर किसी भी किसान के खेत का रास्ता जो है, जो परंपरागत मार्ग है, जो पुराने समय से चला आ रहा है, उस रास्ते को, चाहे वह रास्ता सरकारी ज़मीन से हो, किसी की निजी ज़मीन से हो या किसी भी प्रकार की ज़मीन से हो, उस रास्ते को किसी भी व्यक्ति को रोकने का अधिकार नहीं है। और अगर किसी व्यक्ति ने उस रास्ते को रोक दिया गया है तो ऐसी स्थिति में जो भूमि स्वामी है, जिसका रास्ता रोका है, वह व्यक्ति या अनेक व्यक्ति भी हो सकते हैं, वे सभी लोग तहसीलदार महोदय के समक्ष मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 131 के तहत आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकते हैं। अब देखिए, 131 के तहत आवेदन पत्र तो पेश किया जा सकता है, लेकिन उस आवेदन पत्र के निराकरण में काफ़ी समय लगता है, क्योंकि जब आवेदन पेश किया जाता है तो जो विरोधी पक्ष रहता है, अर्थात जिसने रास्ता रोका है, उसको भी सुनवाई का अवसर दिया जाता है, उसको सूचना पत्र दिया जाएगा, उसका जवाब लिया जाएगा। फिर जो आवेदक है जिसका रास्ता रोका है, उस व्यक्ति की साक्ष्य होती है, अर्थात उसकी गवाही होती है। उसके बाद में सामने वाले व्यक्ति की गवाही होती है, तहसीलदार महोदय मौके की जांच करते हैं और उसके बाद में उस रास्ते को खुलवाने का परमानेंट आदेश किया जाता है, लेकिन इसमें काफ़ी समय व्यतीत हो जाता है। अब देखिए, अब तत्काल रास्ता कैसे खुलवाया जा सकता है उसके बारे में हम समझ लेते हैं। देखिए, मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 131 की उपधारा 2 दी गई है। तो अगर कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति का रास्ता रोकता है तो ऐसी स्थिति में जिस व्यक्ति का रास्ता रोका गया है उस व्यक्ति को जो आवेदन पत्र पेश किया है 131 का, उसके साथ में एक अंतरिम आवेदन पत्र भी पेश करना चाहिए, जो कि मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 131 की उपधारा दो के तहत पेश किया जाना चाहिए और उसमें निवेदन करना चाहिए कि वर्तमान में इस रास्ते के अलावा आवेदक के पास में अर्थात भूमि स्वामी के पास में अपनी भूमि पर कृषि कार्य करने हेतु, अपने कृषि उपकरण ले जाने हेतु किसी प्रकार का अन्य कोई वैकल्पिक मार्ग नहीं है। ऐसी स्थिति में इस रास्ते को जब तक कि इस प्रकरण का अंतिम निराकरण नहीं हो जाता है तब तक के लिए इसको खुला रखा जाए। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि अनावेदक से जवाब लिया जाएगा और जब उसका जवाब आ जाएगा तो ऐसी स्थिति में तत्काल तहसीलदार महोदय के द्वारा मौके का निरीक्षण किया जाएगा, अर्थात जहां पर रास्ता रोका गया है उस जगह का अवलोकन किया जाएगा, स्थल निरीक्षण किया जाएगा, अर्थात मौके पर जाकर तहसीलदार महोदय देखेंगे कि वास्तव में क्या स्थिति है, किसने किसका रास्ता रोका है और किस प्रकार से रास्ता रोका है। तो ऐसी स्थिति में पटवारी को भी साथ में ले जाएंगे या आरआई को साथ में ले जाएंगे, गांव के कोटवार को या वहां के जो प्रबुद्धजन है अर्थात जो गांव के प्रतिष्ठित लोग हैं उनको भी वहां पर उपस्थित रखा जाएगा, या फिर जो आसपास के पड़ोसी कृषक जो है उनको भी वहां पर बुलाया जाएगा और उनके समक्ष जो है तहसीलदार महोदय जो है मौके का निरीक्षण करेंगे और उसके बाद में वहां से एक पंचनामा तैयार कर लाएंगे और उस पंचनामे को उस प्रकरण में संलग्न कर देंगे। ठीक है, अब ये पूरी कार्रवाई जो है ये केवल एक पेशी की कार्रवाई रहती है, अर्थात तहसीलदार महोदय जो है वे केवल एक बार मौका निरीक्षण कर लेंगे और अपना प्रतिवेदन जो है और तहसीलदार महोदय स्वयं वहां का पंचनामा बनाकर लाएंगे और उस पंचनामे पर दोनों पक्षों को सुना जाएगा। उसके बाद में तहसीलदार महोदय को विवेकाधिकार रहता है, अगर उनको लगता है कि वास्तव में इस व्यक्ति का अर्थात जिस आवेदक ने आवेदन पेश किया है उसका रास्ता किसी व्यक्ति ने रोका है, तो ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय जो है वे उस कृषक का रास्ता जो है वह अंतरिम आदेश के माध्यम से खुलवा सकते हैं, अर्थात अंतरिम आदेश पारित कर देंगे कि जब तक यह प्रकरण जो है चलता रहता है तब तक यह आवेदक जो है यह भूमि स्वामी जो है यह इस रास्ते का उपयोग करता रहेगा। लेकिन देखिए यहाँ पर महत्वपूर्ण बात आपको समझने की यह है कि जब भी आपके पक्ष में किसी प्रकार का अगर अंतरिम आदेश हो जाता है तो उसके बाद में उस प्रकरण को आपको बंद नहीं करना है, उस प्रकरण में आपको उपस्थित होना बंद नहीं करना है, क्योंकि मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा एक सौ उनतीस की उपधारा दो के परंतुक में दिया गया है कि इस प्रकार का जो अंतरिम आदेश रहता है वह केवल नब्बे दिन के लिए ही मान्य रहता है। तो ऐसी स्थिति में अगर उस प्रकरण में आप उपस्थित नहीं होते हैं या फिर उस अंतरिम आदेश के बाद में आप उस प्रकरण को छोड़ देते हैं तो ऐसी स्थिति में वह आदेश जो है वह नब्बे दिन के बाद में समाप्त हो जाएगा और फिर आपको जो है वापस से परेशानी खड़ी हो सकती है। तो इसलिए आपको क्या करना है कि अंतरिम आदेश होने के बाद में आप उस रास्ते का उपयोग कर सकते हैं और अगर कोई व्यक्ति उसमें व्यवधान उत्पन्न करता है तो ऐसी स्थिति में आप पुनः तहसीलदार महोदय को उसके संबंध में शिकायत उसी प्रकरण में आवेदन के माध्यम से कर सकते हैं। और जो प्रकरण आपका चल रहा है उसमें आपको साक्ष्य करवानी, अनावेदक की भी साक्ष्य करवानी है और उसके बाद में अंतिम स्टेज पर आपको उसमें अपने तर्क भी तहसीलदार महोदय को बताने हैं। उसके बाद में अगर साक्ष्य के माध्यम से आपने यह साबित कर दिया कि हाँ आपका रास्ता वही था, इसके अलावा आपका अन्य कोई रास्ता नहीं था, तो ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय जो है वे उसमें अंतिम आदेश कर देंगे और आपका वहाँ से फिर परमानेंट रास्ता हो जाएगा, जिस रास्ते के माध्यम से आप अपने खेत पर जाकर अपने कृषि उपकरण ले जाकर अपनी खेती बाड़ी कर सकते हैं। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।